नमस्कार मंडळी, आज हम बनाएंगे महाराष्ट्र की Authentic Recipe Pithala Aur Bhakar। ये बहुत ही फेमस है महाराष्ट्र में। चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी जितना बेसन, दो मीडियम साइज़ के प्याज, एक टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट बनाई है। इसे ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है फ्रेंड्स। करी पत्ता, हरा धनिया कटा हुआ, एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन लिया है, चुटकी भर हींग, नमक और हल्दी। एक बड़ा सा बाउल लेना है, कोई भी बर्तन, उसमें हम डाल देते हैं एक कटोरी बेसन, आधा चम्मच अजवाइन लिया है, हाथ से क्रश किया है, उसे भी डाल देंगे। और यहाँ पर डेढ़ ग्लास जितना पानी डालेंगे। चम्मच से या फिर विस्क से उसकी गुठलियाँ ख़त्म होने तक इस तरह से मिक्स करना है। पतला घोल बनाना है हमें। ये अजवाइन डालने से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। ये देखिए पतला घोल हमारा तैयार है। जैसे ही पकेगा और वैसे ही पकने के बाद ठीक होता है Pithala. गैस ऑन करके हमने कढ़ाई रखा है, तीन चम्मच डाला है तेल। तेल गरम होने के बाद डालेंगे राई एक चम्मच, एक चम्मच डालेंगे जीरा। राई जीरा जैसे ही चटकने लगे तभी इसमें हम डालेंगे करी पत्ता। दस बारह करी लीव्स लिया है। मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम को लो रखना है। हींग डालेंगे चुटकी भर, प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ। दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक कट किया है। प्याज डालने के बाद अच्छे तरह से मिला देंगे और प्याज को थोड़ा सा भून लेना है। अभी इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च और लहसुन की पेस्ट। थोड़ा सा नमक डालकर हरी मिर्च और लहसुन को पीस लेना है दरदरा सा। एक मिनट के लिए इसे भी भून देना है अच्छी तरह से मिलाते हुए।
एक चम्मच डालेंगे छोटी हल्दी, एक चम्मच डालेंगे नमक। मिला देते हैं। नमक को स्वादानुसार डालना है। एक टमाटर को डाला है। अच्छा लाल टमाटर लेना है, मीडियम साइज़ का टमाटर है, कट करके डालेंगे। ये टमाटर वैसे तो डालते नहीं हैं Pithala में, लेकिन इससे थोड़ा सा खटास आता है Pithala को। चलिए सॉफ्ट होने तक ढक देंगे एक मिनट तक। लीड को हमने निकाल दिया है। ये देखिए एक मिनट हमने पकाया है धीमी आंच पर। टमाटर अच्छे से मैश हो रहा है, सॉफ्ट हो चुका है। अभी इसमें हम डाल देंगे, थोड़ा सा चम्मच से मिक्स करेंगे बेसन के घोल को और डाल देंगे। बेसन के घोल को डालने के बाद इसे चम्मच या स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लेना है, चलाते हुए एक मिनट तक। जैसे ही पकने लगेगा Pithala, फिर वो पतला नहीं रहता है। जैसे जैसे पकता है वैसे ठीक होने लगता है। ये देखिए इस तरह से हमने मिक्स कर लिया है Pithala को। ये देख सकते हो आप कितना पतला था, कितना गाढ़ा हो चुका है Pithala. यहाँ पर मैंने एक कप थोड़ा सा पानी और डाला है। हमें इस Pithala को सात आठ मिनट तक पकाना है ढककर। जो कच्चापन रहता है बेसन का वो नहीं रहेगा और बहुत ही स्वादिष्ट Pithala तैयार हो जाएगा। चलिए पानी डालने के बाद अच्छे से मिला दिया है हमने। ये देख सकते हो आप कितना बढ़िया बना है। अभी इसे ढक ढक देते हैं और ढककर इसे सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। इसे ज़रूर ढकना है, इसके छींटे उड़ते हैं जैसे पकने लगता है Pithala. ये देख सकते हो आप Pithala हमारा तैयार है।
और एक बार इसे चम्मच से चलाते हुए हम पकाएंगे। ये देखिए बहुत ही स्वादिष्ट Pithala तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। हरा धनिया का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है Pithala में। मिला देते हैं एक बार। ये Pithala बहुत ही बढ़िया बनता है फ्रेंड्स, स्पाइसी और टेस्टी बहुत ही अच्छा लगता है। रोटी के साथ गर्मा गर्म खाने के लिए सर्व करें। ये देखिए Pithala हमारा तैयार है। चलिए Pithala भी सर्व करने के तैयार है। अभी हम रोटी बनाएंगे। यहाँ पर मैंने पानी लिया है और गैस ऑन करके तवा रखा है और ज्वार की रोटी का आटा लिया है। थोड़ा सा आटा लेना है एक बड़े से बर्तन में और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसका सॉफ्ट आटा डो लगाना है। ये देख सकते हो आप, थोड़ा थोड़ा पानी लिया है हाथ पर और इसे अच्छे से गूंद लेना है। ये देखिए इस तरह से इसे थोड़ा पानी डालकर इस तरह से हमने डो लगा दिया है। सॉफ्ट लगाना है। ये ज्वार की रोटी बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंड्स पिठले के साथ। बाजरे की रोटी या फिर ज्वार की रोटी, इसे मराठी में भाकरी भी बोलते हैं। बहुत ही यम्मी लगता है। चलिए अब हम बनाएंगे भाकरी। आटा लेंगे हाथ पर, जितना हमें चाहिए होगा उतना ही लेना है। छोटे या बड़े साइज़ में आपको छोटी बड़ी रोटी बनाना हो उतना। ये देखिए आटे की लोई मैंने हाथ पर लिया है। सूखा आटा डालेंगे और इसे इस तरह से प्रेस करते हुए रोटी बनाएंगे।
ये देखिए इस तरह से प्रेस करते हुए हम रोटी बनाएंगे। बहुत ही ये रोटी बहुत ही इजी है फ्रेंड्स बनाने में, और Pithala के साथ तो एक एक नंबर बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। थोड़ा सा सूखा आटा लगाना है हाथ पर, चिपक जाए तो रोटी। ये देखिए इस तरह से प्रेस करते हुए गोल रोटी बनाना है हाथ से। इस रोटी को बनाना बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। यहाँ पर रोटी हम बनाते हैं तब तक गैस ऑन करके हमें तवा रखना है। तवे को अच्छे से गर्म करना है रोटी सेकने के लिए। ये देखिए तवा गर्म हो चुका है। अभी हम रोटी को डाल देंगे, ज्वार की रोटी को। तवे को अच्छे से गर्म कर लेना है। अभी इस पर हमें डालना है पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, सभी साइड रोटी को पानी लगा देंगे। और रोटी का पानी थोड़ा सा सूखने के बाद इसे पलट देना है। ये देखिए पानी सूख चुका है, अभी पलट देंगे। ये देखिए रोटी को हमने पलट दिया है। अभी इसे अच्छे से सीखना है। इसे सभी साइड से फ्रेंड्स अच्छे से सीख लेना है। ये देखिए रोटी को सभी साइड से अच्छे से स्पैचुला से सीख देते हैं। ये ज्वार की रोटी है ना फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे बनाना भी बहुत ही इजी है और Pithala के साथ तो बहुत ही बढ़िया लगती है। गर्मा गर्म Pithala और गर्मा गर्म ये ज्वार की भाकरी या फिर बाजरे की। चलिए रोटी को पलट देते हैं। ये देखिए इस तरह से स्पैचुला से इसे स्प्रे अच्छे से प्रेस करते हुए हम सेक देते हैं।
ये देखिए सभी साइड से अच्छे से सीखना है रोटी को। ये देख सकते हो आप कितनी अच्छी रोटी बनी है ज्वार की भाकरी। अभी रोटी हमारी तैयार है, निकाल देते हैं। सीख चुके हैं अच्छे से, देख सकते हो आप। गर्मा गर्म Pithala के साथ गर्मा गर्म रोटी, ठेचा, कांदा ज़रूर सर्व करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।